दोस्तों नमस्कार, आज बात करेंगे स्कॉट बॉलैंड की, एक ऐसे खिलाड़ी की जो तेज गेंदबाज है दाएं हाथ का और ऑस्ट्रेलिया को एक विविधतापूर्ण गेंदबाजी का विकल्प मुहैया कराता है। उन्हीं स्कॉट बॉलैंड की हम बात कर रहे हैं जिनके लिए अब सबसे बड़ी प्राथमिकता WTC final का मुकाबला खेलना है और इसके लिए उन्होंने इंग्लिश काउंटी के तमाम जितने भी कॉन्ट्रैक्ट हैं उनको स्वीकार नहीं किया है। उन्होंने कहा कोई काउंटी वाउंटी नहीं, पहले डब्ल्यूटीसी का फाइनल जीतना है, उसकी तैयारी करनी है और उसके बाद एशेज सीरीज जो है ये उनके लिए बहुत मायने रखती है। और हम आपको याद दिला दें कि 2011-12 में यही खिलाड़ी था जिसने तीन टेस्ट मैचों में 18 विकेट चटकाकर इंग्लैंड को बहुत बड़ा झटका पहुंचाया था। तीन टेस्ट मैचों में 18 विकेट। वैसे ये खिलाड़ी 60 टेस्ट मैच खेला है, सात में से 28, सात टेस्ट मैचों में 28 विकेट इस खिलाड़ी के नाम रहे हैं। और भारत के खिलाफ नागपुर टेस्ट में बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में इनकी कुछ नहीं चली और इन्हें एक भी विकेट हासिल नहीं हो पाया। और ये दर्शाता है कि ये खिलाड़ी कंसिस्टेंटली अच्छा परफॉर्म करता है, लेकिन अभी काउंटी cricket से दूर रहना चाहता है। और वो कह, उनका ये भी कहना है कि उनकी बॉडी कितना वर्कलोड लेती है ये बहुत अहम है और वो उसके हिसाब से ही अपनी रणनीति बनाते हैं, क्योंकि पैसा और ये सारी चीजें अभी उनके लिए बहुत मायने नहीं रखती। इस वक्त अपनी टीम को जिताना, अपनी नेशनल टीम को जिताना उनके लिए बहुत ज्यादा मायने रखता है। अभी तक वो इंग्लैंड के खिलाफ खेले हैं, वेस्ट इंडीज के खिलाफ खेले हैं, साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले हैं और तीनों ही देशों के खिलाफ उनको अच्छी खासी सफलता हासिल हुई है। लेकिन भारत के खिलाफ खेले गए एकमात्र टेस्ट मैच में उन्हें कोई भी विकेट हासिल नहीं हुआ। अब जब बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के बाद अब उन, उससे उन्होंने बहुत कुछ सीखा है, उनका कहना है। और अब WTC final होगा और जहां मिचेल स्टार्क भी हैं, पैट कमिंस भी हैं, जोश हेजलवुड भी हैं और कैमरून ग्रीन भी हैं, तो क्या स्कॉटलैंड, स्कॉट बॉलैंड को मौका मिल पाएगा? इस पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं। आप क्या सोचते हैं उनकी टीम में मौजूदगी को लेकर कि कितने विकल्प वो मुहैया कराते हैं अपनी टीम के लिए और टीम का जो तेज गेंदबाजी आक्रमण है उनके आने से कितना उसमें पैनापन आता है? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।